PM Modi का दौरा है उत्तराखंड, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। तो चलिए अब आपको ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं कि PM Modi का मिनट टू मिनट कार्यक्रम कैसे रहने वाला है। PM Modi का मिनट टू मिनट कार्यक्रम जो है, आपको बता दें, कल सुबह करीब साढ़े आठ बजे जोलिंगकोंग पहुंचेंगे PM Modi और पिथौरागढ़ के जोलिंगकोंग पहुंचेंगे PM Modi. तो PM Modi Parvati kund में पूजन दर्शन करेंगे। वहां पहुंचने के बाद पीएम इस स्थान पर आशीर्वाद की कामना भी करेंगे और साथ ही आपको बता दें कि पवित्र आदि कैलाश के भी दर्शन करने के लिए पहुंचेंगे। तो पीएम सुबह करीब साढ़े नौ बजे गुंजी गांव जाएंगे और यहां पर आपको बता दें जो यहां के स्थानीय लोग हैं, पिथौरागढ़ जिले के गुंजी गांव पहुंचेंगे PM Modi. यहां के स्थानीय लोगों से मिलेंगे, उनसे बातचीत करेंगे, स्थानीय लोगों से प्रधानमंत्री बातचीत करेंगे। इसके साथ ही आपको बता दें कि आईटीबीपी, बीआरओ कर्मियों और इन तमाम लोगों से मुलाकात करेंगे। स्थानीय कला उत्पादों पर आधारित प्रदर्शनी देखेंगे गुंजी गांव में। भारत तिब्बत सीमा पर आईटीबीपी से बातचीत करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। बीआरओ के कर्मियों के साथ भी बातचीत करेंगे PM Modi. वहीं प्रधानमंत्री दोपहर करीब 12 बजे जागेश्वर पहुंचेंगे, जहां पर जागेश्वर मुख्य मंदिर में भी पूजा अर्चना करेंगे। अल्मोड़ा जिले के जागेश्वर पहुंचेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। jageshwar dham में पूजा और दर्शन करेंगे। तो दोपहर करीब ढाई बजे वापस पिथौरागढ़ पहुंचेंगे। वहीं पिथौरागढ़ में आपको बता दें बयालीस सौ करोड़ रुपए की सौगात देंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी इस दौरान करेंगे।